हेई वाट्सप गाइज इस सुमेत राइट एर एंड बाक वत मैं वीडियो एंड तोड़े आम गाना शो यू फोर न्यू सीक्रेट एंड बैंड अप्स एंड्रोइड जो की प्ले स्टोर में अवेलेबल नहीं है और इस क्याटिगरी में मैंने एंड्रोइड के मीडिया अप्लोड करूगा आपके पास उसका नौडिफिकेशन आ जाएगा इस एप को मैंने अपने लिस्ट में इसलिए रखा है क्योंकि आज के टाइम में लोग सबसे यादा ओनलाइन म्यूजिक एप ही यूज करते हैं Second one is MI Explorer यह एप उन लोगों के लिए best substitute है जो कि ES File Explorer या फिर Other File Explorer जैसे एप्लिकेशन को यूज करते हैं जो कि monetized होता है और उसमें adds आते हैं बट यह एप बिल्कुली add free है इस एप में आपको सारे features मिल जाएंगे जो कि Other File Manager में आपको मिलता है बट इस एप में कुछ extra features भी है जो कि आपको Other File Manager जैसे एप्लिकेशन में नहीं मिलेंगे जैसे add extra tap जिसके थुरू आप different different folders को एक ही page में open कर सकते हो like PC में जैसे हम करते हैं और यह features को use करके आप file management या फिर cut copy paste जैसे task को easily कर सकते हो और यह एप less than 2MB का है और यह add free भी है So link is given in the description below you should definitely check it out Third one is Wi-Fi Analyzer As the name sounds इस एप का use किसी भी Wi-Fi network को analyze करने के लिए किया जाता है Whether वो कितना भी weak और strong या फिर stable network हो या फिर वो network का source point किया है And इसका main feature यही कि आप किसी भी network को बिना connect करे उस Wi-Fi network को completely analyze करके पता कर सकते हैं कि वो working है या नहीं है और अगर working है तो उसका speed कितना stable है तो मैंने यहां सिर्फ एक ही network को analyze करके दिखा है क्योंकि मेरे पास सिर्फ एक ही network available था बड़ आप बहुत सारे network को एक साथ analyze करके सबसे best network को choose कर सकते हो basically इसका use hacker सबसे अधा use करते हैं और शायद इसलिए यह app ले श्टोर में band है and the last one is new pipe यह application actually YouTube का एक clone version है असान बासा में बुलू तो यह बिलकूली YouTube जैसा है बट इसमें कुछ extra and most useful feature added है जो कि शायद YouTube अपने future के app में ऐसा update ला सकते है सबसे पहले तो इसका interface काफी interesting है and इसमें से आप किसी भी YouTube वीडियो को play करके उसमें extra features use कर सकते हो like video play mode में ही brightness increase or decrease कर सकते हो right side से volume increase or decrease कर सकते हो जैसे हम MX player में use करते हैं not only this इस app से आप किसी भी वीडियो को pop-up window में play कर सकते हो या फिर उसको background में play कर सकते हो as a MP3 so आप किसी भी वीडियो को as a MP3 भी use कर सकते हो and किसी भी वीडियो को अपने according उसका quality select करके उसको download भी कर सकते हो या फिर आप किसी भी वीडियो के audio के bit rate के according भी उसको download कर सकते हो अगर आपको वीडियो पसंद है तो इसको like करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and comment करके बताए कि आपको कौन सा application सबसे जादा useful लगा and subscribe करें एक स्ब्सक्राइब करें कुछ ताइप के important वीडियो के लिए क्योंकि मैं हमेसे ऐसे वीडियो लाता रहता हूं and also check out these cool videos and finally thanks for watching you guys have a great day